साठ के दशक आते आते lata mangeshkar का रुतबा म्यूजिक इंडस्ट्री में बहुत बढ़ गया था। हर संगीतकार या फिल्म मेकर यह चाहता था कि lata mangeshkar उनके साथ गाना गाए। lata mangeshkar ने इस बात की मुहिम छेड़ दी कि यदि संगीतकारों को रॉयल्टी मिलेगी तो गायक को भी मिलनी चाहिए रॉयल्टी। इस सिलसिले में मोहम्मद रफ़ी से भी बात की गई। रफ़ी साहब का सोचना था कि जब गायकों को अपना गाना गा दिया और प्रोड्यूसर ने उनका मेहनताना दे दिया तो उनका गाना पर कोई हक नहीं बचता है। इस मामले को लेकर के गायकों की एक बड़ी मीटिंग हुई, आपस में एक दूसरे से बहस होने लगे तो बड़े ही सरल स्वभाव के मोहम्मद रफ़ी साहब भी गुस्से में आ गए और उन्होंने कह दिया, आज के बाद हम lata mangeshkar के साथ गाना नहीं गाएंगे। फिर उन्नीस से लेकर के 1960 तक यानी चार साल तक lata mangeshkar और मोहम्मद रफ़ी साहब एक दूसरे के साथ गाना नहीं गाए। ये सुन के आप लोगों को कैसा लगा, आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा lata mangeshkar और मोहम्मद रफ़ी के बारे में।